Hello friends, level up your life channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दुनिया की सबसे बेस्ट बुक, जिसका नाम है अपने जीवन को 11 दिनों में बदलें, जिसके राइटर है Anand Giri. चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम हमेशा ऐसे बेस्ट booksummary लाते रहते हैं। मानव जीवन को इस बात पर मापा जाता है कि हम कितने महान तरीके से अपना जीवन यापन करते हैं, ना कि इस पर कि हम कब तक ले जीवित रहेंगे। आथर ने अपने कुछ विचारों को change your life in 11 days book में लिखा, जिन्होंने अपने जीवन को सुंदर, सामंजस्यपूर्ण और आनंदमय बनाया है। यह विचार वास्तविक है और कोई भी इसे आसानी से अपना सकता है और अपने जीवन को हमेशा के लिए बदल सकता है। इन विचारों का पालन करके आप जीवन के हर मार्ग पर शांति, स्वास्थ्य, संपत्ति, खुशी और विशाल सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो इस booksummary को लास्ट तक सुनना कंपलसरी है। इस बुक को कई चैप्टर में एक्सप्लेन किया गया है। चैप्टर वन, अपने विचारों को बदलें, अपना जीवन बदलें। क्यों कुछ लोग प्रसन्न हैं और अन्य लोग दुखी और उदास हैं? क्यों कुछ लोग अमीर और सफल हैं और वहीं कुछ लोग गरीब और अभाव से भरा जीवन जीते हैं? इन सभी सवालों का एक ही जवाब है, आपके विचार ही आपके जीवन को दिशा देते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम कौन से रंग के हैं, हम कहाँ पैदा हुए थे, हम किस सामाजिक आर्थिक स्थिति में हैं या किस तरह की शिक्षा ली थी। महत्वपूर्ण तो यह है कि हमारा मस्तिष्क किस तरह के विचारों से भरा हुआ है। हम अपने विचारों के अनुसार कार्य करते हैं, हमारे कार्य हमारी आदत बन जाते हैं, आदतें हमारे चरित्र को बनाती हैं, चरित्र हमारे जीवन और भाग्य को बनाता है। अपने जीवन और भाग्य को बदलने के लिए आपको अपने विचारों पर पहले काम करना होगा। अच्छे विचार अच्छी भावना लाते हैं और अच्छे कार्य करने के लिए प्रेरित करते हैं। अच्छे कार्य अच्छी आदत बनाते हैं, अच्छी आदतें आपके चरित्र को अच्छा बनाते हैं। चरित्र को हर जगह पूजा जाता है। यदि आपका चरित्र अच्छा है तो हर कोई आपको प्यार करता है, हर कोई आपकी प्रशंसा करता है और हर कोई आपका सम्मान करता है। अपने विचारों को बदलकर एक अच्छा चरित्र बनाएं, एक अच्छा चरित्र आपके जीवन को अच्छा बना देगा। चैप्टर टू, अपनी आदतों को कैसे बदलें। किसी भी बुरी आदत को बदलने के लिए एक मजबूत इच्छा शक्ति की आवश्यकता होती है। इच्छा शक्ति के बारे में अच्छी बात यह है कि इसे विकसित किया जा सकता है। चूँकि आप पहले से ही अपने विचारों को बदलने की प्रक्रिया में हैं, इसलिए आपकी आदतों को भी जल्दी बदला जा सकता है। आपकी स्थिति, आपका आज का जीवन आपकी पिछली आदतों का ही परिणाम है। यदि आप जो कुछ भी प्राप्त कर चुके हैं और उससे आप संतुष्ट नहीं हैं, चाहे वह व्यक्तिगत, वित्तीय या सामाजिक स्थिति है, तो आपको अपनी आदतों को पूरी तरह से बदलना होगा। अतीत में आपकी आदतें और कार्य आपकी वर्तमान स्थिति के लिए जिम्मेदार हैं, जिसे आप वास्तव में पसंद नहीं करते हैं और आप बेहतर होना चाहते हैं। एक बेहतर वित्तीय स्थिति, एक बेहतर सामाजिक स्थिति, एक स्वस्थ शरीर, एक अच्छा नज़रिया, एक अधिक शांतिपूर्ण मन, बेहतर समझ और प्यार परिवार, यह हर किसी की आवश्यकता होती है। आज से जो कुछ भी आपको पसंद नहीं है उसे करना बंद करें।
आपको आपकी प्रगति से दूर ले जाने वाली हर वजह को ख़त्म करें। चैप्टर थ्री, पाँच महत्वपूर्ण आदतें जो आपके जीवन को तुरंत बदल देगी। नंबर वन, सुबह जल्दी उठें। यह अच्छी आदतों में से एक है जिसे हर व्यक्ति को विकसित करना चाहिए। अपने नियमित जगने के समय से दो घंटे पहले जागना दो घंटे का बोनस है, जिसका उपयोग आप किसी उद्देश्य के लिए कर सकते हैं। प्रारंभिक सुबह प्रदूषण शोर से मुक्त होता है और और प्रातःकाल में एक प्राकृतिक दिव्यता है। नंबर टू, ध्यान, प्रतिज्ञा और कल्पना करें। प्रातःकाल चिंतन करने से मस्तिष्क को शांति, धैर्य, तीव्रता, एकाग्रता, शक्ति मिलती है और पूरा दिन सार्थक रहता है। एक ताज़ा और अच्छा दिन शुरू करने के लिए प्रतिज्ञा महत्वपूर्ण है। अपने आप से कहो, मैं सुंदर हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं शांतिपूर्ण हूँ, मैं मजबूत हूँ, मैं सफल हूँ, मैं अमीर हूँ, मैं दोस्ताना और सहयोगी हूँ और मैं इस दिन से सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने जा रहा हूँ। हे भगवान, मुझे यह सुंदर जीवन देने के लिए धन्यवाद। अपने जीवन के हर सपने को धीरे धीरे कल्पना करें। कल्पना आपके मस्तिष्क में एक मजबूत छाप बनाती है जो आपकी प्रगति में मदद करेगी और आपके जीवन लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता करेगी। नंबर थर्ड, नियमित रूप से व्यायाम करें और स्वस्थ भोजन खाएं। एक स्वस्थ शरीर के बिना आपके पास मौजूद सभी संपत्ति का कोई मोल नहीं है। तंदुरुस्त शरीर ही सबसे अच्छी संपत्ति है। सुबह उठे और थोड़ा योग करें। Hip hop, gymnastic, swimming, volleyball, cricket या फुटबॉल खेलें। व्यायाम से बहुत ऊर्जा मिलती है और आपके शरीर में हार्मोन का उत्पादन अच्छा होगा। आपका पूरा दिन ताज़ा और ऊर्जावान बना रहता है। नंबर फोर्थ, अपने लक्ष्यों को लिखें। एक नोटबुक लें, अपने लक्ष्यों को लिखें। जब आप अपने लक्ष्यों को लिखते हैं तो आपके दिमाग में कुछ होता है। आप भाग्यशाली हैं कि आप अपने लक्ष्यों को लिख रहे हैं। नब्बे परसेंट लोगों के पास कोई लक्ष्य ही नहीं है और संतानवे परसेंट लोग अपने लक्ष्य को कभी नहीं लिखते। केवल तीन परसेंट लोग जो अपने लक्ष्यों को लिखते हैं और वो सफल हो जाते हैं। नंबर फिफ्थ, प्राथमिकता और समय सीमा निर्धारित करें। आपने अभी तक अपने लक्ष्यों को लिखा है। यदि आपके पास लगभग पाँच या दस महत्वपूर्ण लक्ष्य हैं तो आप अपने लक्ष्यों के लिए प्राथमिकता निर्धारित करें। आपके कौन से लक्ष्य बहुत महत्वपूर्ण हैं? कलम के साथ एक सर्कल बनाएं और पहले उस लक्ष्य पर फोकस करें, फिर एक एक करके आप काम कर सकते हैं। प्रत्येक लक्ष्य के लिए एक समय सीमा निर्धारित करें और उसी समय ही उसे खत्म करें। चैप्टर फोर, लक्ष्यों को कैसे निश्चय करें। आथर का सुझाव है कि आप अपने जीवन के चार महत्वपूर्ण क्षेत्रों के लिए लक्ष्य निर्धारित करें। नंबर वन, वित्तीय लक्ष्य। अपने जीवन के लिए एक वित्तीय लक्ष्य निर्धारित करें। दो साल या पाँच साल जहाँ तक आप पहुँचना चाहते हैं, आप कितना पैसा कमाना चाहते हैं, कितनी सामग्री का उपयोग होगा, उन्हें प्राप्त करने की क्या आपकी योजनाएँ हैं, प्रत्येक चरण लिखें। नंबर टू, पारिवारिक लक्ष्य। अपने परिवार के सदस्यों को पर्याप्त समय दें और उनकी ज़रूरतें, सपनों, उनके लक्ष्यों को समझें और उन्हें प्राप्त करने के लिए मिलकर काम करें। एक शांतिपूर्ण और दयालु परिवार सबसे अच्छी नैतिक शक्ति है। नंबर थ्री, स्वस्थ लक्ष्य हर किसी के लिए स्वस्थ महत्वपूर्ण है। यदि आप मोटापे से ग्रस्त हैं तो खराब भोजन खाना बंद करें और तुरंत व्यायाम करना शुरू कर दें। अपने स्वस्थ लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक अथक रूप से काम करें। जब आप इच्छानुसार शरीर प्राप्त करेंगे तो आप बहुत खुश होंगे। नंबर फोर, समाज या देश लक्ष्य। हर कोई अच्छे समाज या अच्छे देश के लिए जिम्मेदार हैं। अपने समाज के लिए कुछ लक्ष्य निर्धारित करें, कुछ समय बचाएं और कुछ एनजीओ या एक धार्मिक संस्थान में शामिल हों और गरीबों और ज़रूरतमंदों की सेवा करें। चैप्टर फाइव, जो कुछ भी आप पाना चाहते हैं उससे आकर्षित कैसे हो। ब्रह्मांड में वह सब कुछ है जो आप चाहते हैं। आप अपनी इच्छा शक्ति के साथ जो कुछ भी चाहते हैं उसे आकर्षित कर सकते हैं। आपको बस इतना करना है कि आपको अपने मस्तिष्क को फिर से प्रोग्राम करना होगा। अपना चरित्र ऐसा बनाएं कि जहां भी आप जाएं आपको हमेशा सम्मान, स्वागत और आदर मिले। इसके कुछ नियम हैं। पहला नियम, पूछना। लोग एक दूसरे से पूछने में संकोच करते हैं। यदि आप पूछते हैं तो केवल दो उत्तर, हाँ या नहीं हो सकते हैं। अगर वो नहीं कहते हैं तो आपके पास काफ़ी विकल्प है। अगर हाँ कहते हैं तो यह ठीक है। दूसरा नियम, दूसरों की सराहना करना। आजकल हर जगह सब एक दूसरे पर बस दोष डाल रहे हैं। यह मत सोचो कि केवल आप ही अच्छे हैं और सही हैं और बाकी सब गलत और बुरे हैं। सब में सब कुछ न अनोखा होता है। दूसरे के अनोखेपन को ढूंढें और सराहना करें। लोगों को स्वीकार करें और उनकी प्रशंसा करें। दूसरों को आपके साथ सहज महसूस करवाएं और उनकी भावनाओं, विचारों और कार्यों का सम्मान करें। तीसरा नियम, लोगों के अनुकूल रहें। आप सब कुछ अकेले प्राप्त नहीं कर सकते। आपको अपने आसपास आपकी सहायता करने वाले लोगों की ज़रूरत होती है। समान विचारधारा वाले लोगों के साथ नेटवर्क और अपनी अच्छी चीज़ें उनके साथ साझा करें। वे अपनी अच्छी चीज़ें आपके साथ साझा करेंगे। चौथा नियम, कभी हार ना मानें। पहली बार में किसी को सफलता नहीं मिलती। विफलता अध्ययन का चिन्ह है और विफलता के बाद आप हमेशा कुछ नया सीखते हैं। हर विफलता को सफलता का पड़ाव बनाएं। कड़ी मेहनत करें, अपनी गलतियों को सही करें और आप जीतेंगे और आप सब कुछ प्राप्त कर लेंगे जो आप चाहते हैं। पांचवा नियम, प्रार्थना मददगार होती है। प्रार्थनाएं आपके दिमाग और अतिरिक्त चेतना के बीच संबंध है। सार्वभौमिक शक्ति आपके हर वो वस्तु देना चाहती है जिसे आप पाने की चेष्टा रखते हैं। आप कभी भगवान, सर्वशक्तिमान या अतिरिक्त चेतना की सार्वभौमिक शक्ति से जुड़े नहीं हैं। खुद को उस अतिरिक्त शक्ति से जोड़ने का प्रयास करें। बहुतायत, शांति, सफलता, सौंदर्य और सब कुछ आपके ऊपर बौछार के लिए तैयार है। चैप्टर सिक्स, क्या आप संसार के सबसे अमीर व्यक्ति बनना चाहते हैं? आथर कहते हैं कि मैंने अपने जीवन में कई गरीब लोगों को देखा है। कुछ लोग बहुत गरीब हैं कि उनके पास केवल पैसा है, कुछ विचारों से गरीब हैं और कुछ संबंधों में गरीब हैं। दुनिया का सबसे अमीर आदमी वह है जो अपने जीवन में संतुष्ट है। मैं पैसे या भौतिक संपत्ति के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन पैसे की तलाश में लोग अपने अच्छे रिश्ते, अच्छे दोस्त और अपने आसपास के अच्छे लोगों को खो देते हैं।
असली खजाना हमारे महान विचारों में है। ये एक सुनहरी खदान है। जब आप अपने विचारों की खदान को गहरा खोल लेंगे तो आपसे यह सुनहरी संपत्ति कोई नहीं चुरा सकता। कोई आयकर या प्रवर्तन उस पर नियंत्रण नहीं ले सकता। आपको रातों की नींद खोने की ज़रूरत नहीं है। महान विचार और संतुष्ट जीवन ही आपका असली खजाना है। चैप्टर सेवन, सही दिशा चुनें। हमारे पास अब सब कुछ है जिसे हमने अतीत में चुना था। सही विकल्प चुनना जीवन का सबसे महत्वपूर्ण कारक है। आमतौर पर हम कई गलत चुनाव करते हैं और बाद में पछताते हैं। ऐसे विकल्प चुनिए जो प्रशंसनीय हो, ऐसे विकल्प जो आपके जीवन का स्तर बढ़ा दे। एक अच्छा विकल्प चुनना ज़्यादातर लोगों के लिए कठिन ना है। इस समय में आपको एक अच्छे सलाहकार या मास्टर की आवश्यकता होती है। इस धरती पर कई महान लोग रहते हैं, उनके जीवन से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए। उनके बारे में किताबें पढ़ें, महान व्यक्तियों की जीवनी पढ़ें। यदि आप कर सकते हैं तो अपने लिए आप एक सलाहकार या मास्टर खोज लें। चैप्टर एट, अपनी blueprint बदलें। हम सब मानसिक रूप से blueprint बना चुके हैं कि हम कौन हैं। ये यह योजना हमारी खुद की रचना नहीं है। यह blueprint वो है जो हमारे आसपास के लोगों की वजह से बनी और हमने मानसिक रूप से उसे स्वीकार भी कर लिया है। अगर हमारे आसपास के लोग आपसे कहते हैं कि आप मोटे हैं, आप उसे स्वीकार करेंगे और उसके बारे में सोचकर चिंतित हो जाएंगे। अगर वे लोग आपसे कहते हैं कि आप पतले हैं, आप उसे स्वीकार करेंगे और उसके बारे में सोचकर चिंतित हो जाएंगे। हम अपने बचपन से ही अपनी वास्तविकता को नहीं समझ पाते हैं कि हम कौन हैं। हमारे विचार और मान्यता हमारे आसपास के लोगों, परिवार, मित्र, रिश्तेदार और समाज की वजह से बनी है। यह मान्यता हमारी वास्तविकता के मध्य हमेशा बाधा रही है। यदि आप अपना जीवन बदलना चाहते हैं तो इस मान्यता को बदलना बहुत महत्वपूर्ण है। चैप्टर नाइन, आप स्वयं को और अपनी वास्तविक शक्तियों को जानें। हम खुद को लिंग, जाति, धर्म, शिक्षा, सामाजिक स्थिति या आर्थिक स्थिति के साथ पहचानते हैं। हमारी वास्तविक पहचान यह है कि हम सब इंसान हैं और हम सभी एक ही दिव्यता का हिस्सा हैं। दिव्य सर्वोच्च शक्ति है जो हर जीव में मौजूद है। हम उस महाशक्ति को भूल गए हैं जिसने हमें बनाया है। दिव्यता हम में है और हम भी परमेश्वर, सर्वदर्शी और सर्वशक्तिमान हैं। विश्वास करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे आप आध्यात्मिक रूप से प्रगति करते हैं आपको इसका अनुभव होता रहता है। चैप्टर टेन, आकर्षण और कर्म के सिद्धांत। इस ब्रह्मांड में जो कुछ भी उपलब्ध है हम उन सबको अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। ऐसा करने के कई तरीके हैं। लोग भौतिक संपत्ति या सांसारिक चीज़ों को आकर्षित करने के तरीके के बारे में अधिकतर बात करते रहते हैं। पैसे कैसे आकर्षित करें, प्रसिद्धि कैसे आकर्षित करें, कारों और बंगलों और सोने या हीरे को कैसे आकर्षित करें। यदि आप स्वयं को सत्य से जोड़ते हैं, यदि आप धर्मी हैं तो आपको कुछ भी आकर्षित करने की आवश्यकता नहीं है। सार्वभौमिक सर्वोच्च शक्ति आपको सभी बहुतायत, प्रसिद्ध, स्वस्थ, शांति और सौंदर्य के साथ आशीर्वाद देगी। आपको एक और सिद्धांत समझना चाहिए जिसे हम भारतीय में कर्म सिद्धांत कहते हैं।
यहाँ हमारे सभी कार्यों का परिणाम मिलता है। कोई भी इस सिद्धांत को नहीं बदल सकता है। यदि आप कुछ अच्छा करते हैं, आपके साथ अच्छा होगा। यदि आप दूसरे के लिए कुछ बुरा करते हैं तो डेफिनेटली आपके साथ बहुत बुरा होगा। चैप्टर 11, कोई भी आपके विकास और सफलता को रोक नहीं सकता। यदि आप इस बुक के सभी नियमों को गंभीरता से पालन करेंगे तो कोई भी आपके द्वारा दर्ज किए गए किसी भी क्षेत्र में वृद्धि या सफलता को रोक नहीं सकता। आप जो कुछ भी चाहते हैं उसे प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी आपको स्वस्थ होने से रोक नहीं सकता। कोई भी आपको अमीर बनने से रोक नहीं सकता। कोई भी आपको प्रसिद्ध होने से रोक नहीं सकता। कोई भी आपको शक्ति और ऊंचा दर्जा पाने से रोक नहीं सकता। कोई भी आपको खुश होने से रोक नहीं सकता। कोई भी आपको शांतिपूर्ण होने से रोक नहीं सकता और कोई भी आपको एक आनंदमय जीवन जीने से रोक नहीं सकता। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको इस booksummary से ज़रूर कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। और आपको ये booksummary कैसी लगी मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। और इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बेस्ट booksummary के साथ। Thank you so much.